Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं ताबिता और गाइज आज के इस वीडियो में हम अपने cbse sample paper को थोड़ा आगे बढ़ाएंगे और थोड़ा नहीं काफ़ी आगे बढ़ाएंगे गाइज, और इसके क्वेश्चंस देखेंगे क्योंकि cbse sample paper में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और डिफिकल्ट नेचर के क्वेश्चन पूछे गए हैं। सो आपको थोड़ी सी इसकी, अ, कहते हैं ना अच्छी तरीके से ध्यान लगा के प्रैक्टिस करनी है। आज हम जो लेने वाले हैं गाइज वो क्वेश्चन नंबर 16 लेने वाले हैं। 16 से स्टार्ट करने वाले हैं एक्चुअल में, जिसमें हमसे पूछा है नेट एसेट में से कैपिटल रिजर्व अगर माइनस करते हैं तो हमारा क्या निकल के आता है। तो net asset minus capital reserve is equals to, पहला ऑप्शन है परचेज कंसिडरेशन, सेकंड है गुडविल, थर्ड है टोटल एसेट एंड फोर्थ है लिक्विड एसेट। सो गाइस जब भी ये कब यूज किया जाता है गाइस, ये यूज किया जाता है शेयर्स चैप्टर में। शेयर्स चैप्टर में गाइस जब हमारा कैपिटल रिजर्व हम माइनस करते हैं एसेट्स में से तो इट मीन्स हमारा निकल के आता है परचेज कंसिडरेशन, यानी कि हमने कंपनी कितने में खरीदी या एसेट्स कितने में खरीदे, ठीक है। सो आंसर क्या होगा, ए परचेज कंसिडरेशन। गुडविल का यहाँ कोई रोल नहीं है, ना ही टोटल एसेट का ना ही लिक्विड एसेट का। अब इसके बाद गाइस क्वेश्चन नंबर 17 जो है वो पूछा गया है कि कल्कि एंड कुमुद दो हैं, ठीक है, और उनका रेशियो हमें गिवन है फाइव इज टू थ्री। आगे वो कहते हैं ऑन अ फर्स्ट अप्रैल 2021 में दे एडमिट कौस्तुभ, ठीक है, अलग सा नेम है, as a new partner and new ratio उनका निकल दे रखा है उन्होंने हमें 3 2 1। आगे वो कहते हैं goodwill of the firm is valued at 3,60,000। Goodwill कितनी गिवन है हमें, 3,60,000 गिवन है, ठीक है। अब उन्होंने बोला Kaustubh couldn't bring any amount of goodwill, भाई वो कुछ नहीं लेके आई गुडविल। अब वो कहते हैं amount of goodwill share to be credited to कल्कि एंड कुमुद अकाउंट विल बी, कितना उनको पैसा मिलेगा गुडविल का। तो गाइस कितना पैसा मिलेगा, बहुत आसान है निकालना, थ्री, थ्री लाख सिक्सटी में भाई जो नया पार्टनर आ रहा है उसका शेयर कितना है, वन बाय सिक्स, ठीक है, three plus two five plus one six, one by six. अब ये अगर हम करें तो 60,000 रुपये गाइस उसे लाने चाहिए जो वो नहीं लेके आ रहे, ठीक है। अब लेकिन सेक्रीफाइसिंग रेशो में ये बटेगा, तो हम सेक्रीफाइसिंग रेशो इजी तरीके से निकाल सकते हैं, ओल्ड माइनस न्यू करके, तो फाइव बाय एट और हमारा माइनस होगा थ्री बाय सिक्स, ये हो गया कल्कि का, और कुमुद का आएगा three by eight minus two by six. Solve करेंगे गाइस इसको, 48 और इधर कितना आएगा हमारा, ये हमने एलसीएम ले लिया, ये आ गया सिक्स बाय फोर्टी एट और यहाँ का आएगा 48 टू बाय फोर्टी एट, ठीक है। तो सिक्स बाय फोर्टी एट और टू बाय फोर्टी एट कितना आ गया गाइस, थ्री इज टू वन, यानी कि हमारा सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या है, थ्री इज टू वन है। तो सिक्सटी थाउजेंड को अगर हम थ्री इज टू वन में डिवाइड करेंगे तो sixty into one by four अगर करें तो पंद्रह हज़ार और पैंतालीस हज़ार। तो ये ऑप्शन कहाँ नज़र आ रहा है हमें, डी में, डी में लिखा है पैंतालीस हज़ार एंड पंद्रह हज़ार, तो हमारा डी ऑप्शन सही होगा। बट ये क्वेश्चन करने में आपको कम समय लगाना है, ठीक है। तो साथ के साथ क्वेश्चन फटाफट पढ़कर इसे सॉल्व करना पड़ेगा आपको, क्योंकि इतना टाइम आपके पास नहीं होगा। इसके बाद है गाइस क्वेश्चन नंबर एटीन, जिसमें उन्होंने बोला है सर्वेश, श्रीनिकेतन एंड श्रीनिवास, अलग से नाम दे रखे हैं कुछ, ठीक है, काफ़ी लेंदी लेंदी से नेम दे रखे हैं, ए बी सी दे देते हैं। अच्छा, अब सर्वेश, श्रीनिकेतन एंड श्रीनिवास का जो रेशो है एस एन एस एन एस का फाइव थ्री टू है, ठीक है। ये है सर्वेश, श्रीनिवास एंड श्रीनिकेतन एंड श्रीनिवास, अजीब से नेम है। अब ये कहते हैं श्रीनिकेतन यानी कि सेकंड पर्सन जो है, profit at the end of year is amounted to one lakh fifty thousand, यानी कि इस बंदे का प्रॉफिट बन के निकला डेढ़ लाख रुपए। हमें प्रॉफिट निकालना है, इसका कितना बना होगा। तो गाइज इसका शेयर था कितना, इसका शेयर था थ्री बाय टेन, तो इसका अपोजिट कर दोगे तो आपको टोटल प्रॉफिट मिल जाएगा। तो आपको टोटल प्रॉफिट मिल गया फाइव लाख। अब फाइव लाख में हम इसका रेशियो यानी कि सर्वेश का निकाल सकते हैं आराम से, दैट इज टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो आंसर क्या होगा, डी ऑप्शन टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। इजी था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन समझते हैं गाइस। नाइन, सो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में गाइस क्या गिवन है, एंगल एंड सर्कल पार्टनर्स हैं, उनकी बैलेंस शीट में furniture, stock, debtor, creditor given है। स्क्वायर को वो एडमिट कर रहे हैं, न्यू पीएसआर उनका टू थ्री फाइव है, स्टॉक रीवैल्यू हो रहा है, creditors are not likely to claim, debtors two thousand irrecoverable है, प्रोविजन वो उनको मेंटेन करना है डेटर्स पर। अब उन्होंने आगे बोला Angle share in a loss on revaluation, Angle का लॉस आ रहा है हमारा तीस हज़ार का, अब हमें रीवैल्यूएट करनी है फर्नीचर विल बी। ओके, काफ़ी थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है गाइस, तो हम एक रफ में रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाएंगे। अब उन्होंने हमें क्या गिवन है, एंगल का शेयर गिवन है लॉस का, ठीक है, कितना, थर्टी थाउजेंड, ठीक है। अब एंगल एंड सर्कल एक्चुअल में दो पार्टनर्स थे, उन्होंने स्क्वायर को एडमिट किया था। रीवैल्यूएशन के लिए क्या-क्या चीज़ें गिवन हैं, तो सबसे पहले गाइस इन्होंने बताया कि स्टॉक रीवैल्यू हो रहा है वन लाख, जबकि पहले था एक लाख चालीस हज़ार का, तो स्टॉक की वैल्यू तो हमारे चालीस हज़ार से कम हो गई। सेकंड में वो कहते हैं कि creditor fifteen thousand are not likely to be claimed, तो क्रेडिटर्स पंद्रह हज़ार अपना पैसा नहीं मांगेंगे, तो ये तो बेनिफिट है।
तो क्रेडिट साइड आ गया। अब debtors irrecoverable, so bad debt जो है हमारा कितना है गाइस, 2000 का। उसके बाद वो कहते हैं कि 10% आपको प्रोविजन भी बनाना है, तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट भी हमें बनाना है, जो कि वन लाख सिक्सटी टू के टोटल डेटा थे, 62 में से 2000 गए बैड डेट के, बचा 1,60,000, उसका 10% तो आ गया 16,000, राइट। अब हमें निकालना क्या है गाइस कि फर्नीचर की वैल्यू कितनी होगी। ऑलरेडी 2 लाख रुपए हमें बैलेंस शीट में गिवन है, तो वो कह रहे फर्नीचर क्या कम हुआ या बढ़ा रीवैल्यूएशन अकाउंट में, तो हमें कैसे पता लगाना है। तो सबसे पहले एंगल एंड सर्कल का लॉस कितना होगा गाइस, क्योंकि एंगल एंड सर्कल का कोई भी पीएसआर गिवन नहीं है तो इक्वल, ठीक है। अब इन लोगों को लॉस हो रहा है, इसका मतलब क्या है, ये साइड हमारी ज़्यादा आ रही होगी और ये साइड हमारी कम आ रही होगी, ठीक है, यानी कि हमें बेनिफिट कम हुआ है, नुकसान ज़्यादा हुआ है। ये साइड का टोटल आ रहा है हमारा 75,000, जबकि यहाँ का अगर हम टोटल करें तो कितना आ रहा है 58,000। डिफरेंस कितना है, 75 माइनस 58, 17,000 रुपये का, यानी कि यहाँ पे भी 75 आ रहा होगा, उसमें से 15 गए तब जाके हमारा लॉस 60,000 आया। तो 17,000 से हमारे फर्नीचर की वैल्यू कम हो रही है, तो 2 लाख में से 17,000 जाएंगे तो आंसर विल कम 1,83,000। आसान था लेकिन यस ट्रिकी था। क्वेश्चन नंबर 20 में गाइज वो हमें कहते हैं आशा एंड निशा दो पार्टनर्स हैं, टू इज टू वन इनका रेशो है, और वो लोग कर क्या रहे हैं गाइज, वो लोग कशिश को एडमिट कर रहे हैं 1/4 शेयर्स के लिए। ओके चलो पहले इसको रब करते हैं। आशा एंड निशा टू इज टू वन इनका रेशो है और वो कशिश को ऐड कर रहे हैं 1/4 शेयर के लिए, जिसमें से 1/8 was gifted by Asha. Asha ने कितना शेयर गिफ्ट कर दिया, 1/8। The remaining was contributed by Nisha, बाकी का निशा ने दिया। Okay, goodwill of the firm is valued at 40,000। How much goodwill, amount of goodwill will be credited to Nisha's capital account. Okay, तो हमें इसके लिए गाइस निकालना क्या है कि वो सेक्रीफाइस कितने का कर रहे हैं। तो सबसे पहले कशिश के पास 1/4 शेयर है, जिसमें से उसने किससे लिया, आशा से लिया है 1/8, तो माइनस कर दो, इसका एलसीएम लिया 1/8, यानी कि रिमेनिंग जो शेयर बचा वो उसने किससे लिया, निशा से। सो निशा से भी उसने 1/8 लिया, आशा से भी 1/8 लिया, यानी कि इक्वल लिया। तो अगर 40,000 में इस का शेयर 1/4 कितना बनेगा, 10,000, तो दोनों पार्टनर्स में कितना डिवाइड होगा, 5,000 5,000। बट हमें बताना है निशा को कितना मिला, तो 5,000 मिलेगा, that is B option. Guys थोड़े ट्रिकी क्वेश्चंस हैं बट अच्छे इंटरेस्टिंग है, मस्ट ट्राई, ज़रूर से ट्राई करने हैं। अगर कोई नहीं समझ आता तो शेयर कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, आईडी है tabita masey। Thank you.